ख़वरे खेती के कारिक्रम में आप मन के स्वागा थे जै जोहार सबले पहली आज के कास कवर क्रिशक मन के भागीदारी ले जीन संचूरी एवं राष्टी जेव पार्क के स्थापना करे जा थे कुंद्रू के खेती मा बहतर भूमी के चुनाव फुल्गोभी के हिमगावरी किस्मक पपिता के सफल खेती नीती क्रिशी के छेत्र मा हर्दम नवा नवा बदलाव आवत्री थे और ये बदलाव मनला किसान मनहां अपना के फैदा उठा सकते 36 गडवा फसल मनके 29 तयार करे बर अनुवांसिक संसाधनला सुरप्चित संडप्चन सरवे आव मुल्यांकन बर जंगली किस्मके अनुवांसिक विविधताला ध्यान मा दिये जा थे जेखर ले फसल मनमा कम पानी आव रोग के प्रतिरोधक खुणला ध्यान मा रखे जा थे जेखर ले फसल मा होने वाले खर्चा मा कटोती करे जा सके संगे संग बने ढंगले ओकर अनुवांसिक संसाधनला नश्ट होईले बचाय जा सके जिन संचूरी एमराश्टी जेव पार्क के स्थापना करे जा थे जोन मा क्रिशक भाई बन के भागीदारी हा सुनिस्चित हो जाही अव फसल के नविन बहुगुणी की स्म जो सुखे मा सहनसील हो जल के आवस्यक्ता कम होई कीट आव बिमारी मा प्रतिरोधक छमता होई जोन मा पोशक तत्व के मात्राह ज्यादा होई आव उपज घलो ज्यादा होई बेहतर तकनीक फसल से संबंधित जानकारी ला लेके अगर कहीं फसल के उत्पादन की सान्मन कराएं तो खेती मा उमला बहुत अच्छा उत्पादन मिल सकते कुंद्रू के मांगा में सा बने रही थे एकर खेती करे बर भूमी के चूनाव हा महत्पुर्ण भूमी का निभाथ है ये खेती वाले जगह मा जल निकासी वाले बलूई युक्त दोमट जीवांस युक्त भूमी हा एकर खेती बर उप्युक्त पाई है जबकी हलकी भूमी मा घलो ये खाग और उर्वरक ला उची धंगले इस्तेमाल करके अच्छा फसल लिये जा सकत है कुंद्रू के फसल लेबर अमली भूमीला बहुत ज्यादा अच्छा माने जा थे अब खेती से संबंधित खास ख़बर चत्युज़ में उर्वरक के भंडारन व्यवस्ता सुनी सीत करे के उद्देश ले नबार्ण के सहता से सास सो गोदाम निर्मान करे जाही जेकर भर 52,50 लाग के प्रावधान हावा है क्रिसी उपकरण क्रिसी के मसीनी करण ले बहुत सुविधा होते किसान भाई मनला एकर से समय, श्रम, अवलागत, तीनों के बचत होते कि उसमें फार्मर को एक लाइन से पुरा सिस्टम से खेती होगा, जिसमें खातू और बीज की मात्रा भी कम होती वेस्टेज नहीं होता है नई किसमे नवा नवा किसम अपनाए ले नवा नवा बीज अपनाए ले उत्पादन पत्ता दूनों मसुधार होते बाजार माँ निरंतर उत्पादन आव अधिक्तब मांगला देखते हुए, हम किसान भाईला गोवी के उत्पादन करना चाहिए, आव मुनाफा लेना चाहिए अगर कुनो किसान हा नवा तक्निक अपना के सफलता पुर्वा खेती करते तो उखर सफलता से आन किसान मनला घलो प्रेड़ना मिलते करीब 40-50 मुनाफाव कमाही मुनाफाला देख के दूसर सान मनला घलो प्रेड़ना मिलते कि वहु मना पपिता के खेती करें अपनार्थिक स्थिती ला मजबूत करें आज के अंक दूसरीया अंकमा खेती किसानी से संबंधित नवा नवा जानकारी लेके फेर आबो तब तक ब जम्मो जल्ला जै जोहार नमस्कार आज लोर मी क्रिसी उपाज मंडी मा धान के नियुनतम भाव 1075 रुपया और अधिक्तम 1710 रुपया प्रती क्विंटल आज जैराम नगर क्रिसी उपाज मंडी मा धान के नियुनतम भाव 1118 रुपया अधिक्तम 1665 रुपया प्रती क्विंटल आज रायपूर के सब्जी मंडी मा आलू के बने आवाग देखे गए है एकर व्यापार करेया व्यापारी मन बता थे कि थोक मा एकर भाव 15 ले 20 रुपया है वो हैं चेट ले 25 ले 25 रुपय किलो मा विकत हावा है अब बारी है मंडी समिक्षा के 12 रुपया ले 243 रुपया प्रती क्यूंटल आज कोटा क्रिसी उपज मंडी मा धान सोना मासुरी लभाव मिले है 1559 रुपया ले 1710 रुपया प्रती क्यूंटल धान हम्ती नया लभाव मिले है 1399 रुपया ले 1559 रुपया प्रती क्यूंटल धान हम्ती पूराना लभाव मिले है 1559 रुपया ले 1710 रुपया प्रती क्यूंटल धान पतला लभाव मिले है 1120 रुपया ले 1440 रुपया प्रती क्यूंटल धान अन्य लभाव मिले है 1099 रुपया ले 1300 रुपया प्रती क्यूंटल धान सरना लभाव मिले है 1200 रुपया ले 1328 रुपया प्रती क्यूंटल अब मुला फेर मिलवो तब तक बर जय जोहार किसान भाई आज ही अपने जिले की नजदी की भूमी परिक्षण प्रयोक्षाला में मिट्टी की जांच जरूर करवाए और मिट्टी में पोशक्तत्व, नमी वा पौधी के विकास को देखते हुए केवल जरूरत के अनुसार ही पोशक्तत्व डाले और हाँ मिट्टी में गंधक जस्ता बोरोन जैसे सूक्ष में पोशक्तत्वों का पता लगाना भी न भूले उर्वरक और जैविक खाद के सही उपयोग से भूमी का उपजावपन बनाए रखें, उपादक्ता बढ़ाएं, खर्चा घटाएं और बहुमूल्य विदेशी मुद्रा बचाने में भी सही योग डें और हाँ धीनी गती से नाइट्रूजन उपलब्ध कराने वाले उर्वरकों जैसे नी लेपित यूरिया को प्राथ निकता दे और यूरिया का पत्तों पर छिड़काव करें अरे वाह तू तो सचमुश समयदार हो गया रहे अब जानकारी के लिए संपर्क करें जिलाक्रिशी अधिकारी या किसान कॉल सेंटर अम्मा खाना देगो ना सबर कर गोलू अभी डाल नहीं गली है तू फिकर ना कर गोलू की अम्मा अबकी बार अपने डाल खुब गलेगी पर इसके हमें क्या फाइदा हमें पांच एकर खेती के लिए खाड और कीट नाशक के अलावा बढ़िया बीजों की एक मीनी किट भी मिलेगी इसनी डाल का करेंगे क्या जी अरी भागवान सरकार ने डलहन का समर्धन मुल्य भी फूब बढ़ा दिया है और इनकी खरीद का भी पूरा इंतजाम कर लिया है इससे आमदरी बढ़ेगी और फिर हमारा गोलू अच्छे स्कूल में जाकर के क्रिशी वेग्यानिक बनेगा ह क्या करें आँ मैं ऐसे ही करूँ यह अच्छा मैं जा रहा हूं अच्छा जी जी हान सबस्कूल किसान कॉल सेंटर किसान कॉल सेंटर सुबा च्छे बजे से रात को दस बजे तक खुलता है रवी बार को भी? हाँ भई, साल के 365 दिन खुलता है और इतना फॉन का बिल कौन भरेगा? अरे किसान कॉल सेंटर की सेवा मुफ्त है पर तुम ये सब क्यों बूच रही हो? मैं तो कुछ आरी समझी थी किसान भाई, कृशे समंदे समस्याओं का अपनी भाषा में तुरन समाधान पाने के लिए पूरे भारत में किसी भी फोन से राश्ट्रे हेलपलाइन नमबर 180-180-15551 पर संपर करें किसानों का दोस्त किसान कॉल सेंटर अधिक जानकारी के लिए जिला बागवानी अधिकारी या राज्य बागवानी निदेशक से संपर्थ करें राश्ट्य बागवानी मिशन जीवन समारे खुशिया पहलाए क्रिशी दर्शन देखने वाले सभी किसान भाईयों को प्यार भरा नमस्कार किसान भाई हम इस कारक्रम में आपको क्रिशी संबंदित आधुने एवं उन्नत खेती की जानकारी से अवगत कराते रहते हैं आज किस कारक्रम में हम आपको टमाटर की विज्ञानिक एवं उन्नत खेती की जानकारी देंगे तो टमाटर की विज्ञानिक एवं उन्नत खेती कैसी की जाती है आईए इसकी जानकारी लेते हैं 36 गड़ की आबो हवा की मताबिक यहां टमाटर की भरपूर खेती ली जा सकती है मल्चिंग विती अपना कर हम टमाटर की अच्छी पैदावार ले सकते है टमाटर की खेती विभिन प्रकार की भूमियों में की जा सकती है लेकिन उचित जलनिकास वाली दोमट भूमी इसकी खेती के लिए अच्छी कही आ सकती है अगेती फसल के लिए हलकी भूमी अच्छी होती है इसकी खेती के लिए 6 से 7 पी अच्छ मान वाली भूमी बहतर मानी जा सकती है यदि भूमी का पी अच्मान पांच से कम हो तो मिट्टी में चूना मिला कर इसकी खेती करनी चाहिए मल्चिंग विधी से टमाटर की खेती की जाए तो बहुत ही अच्छा परिणाम सामने आता है अधिक पैदावार के साथ ही साथ जल और खाद प्रबंधन में आसानी के लिए खेती की मल्चिंग विधी का प्रयोग किया जाता है मल्चिंग विधी से टमाटर की खेती करने के लिए प्रक्षेतर में सबसे पहले मांदा निर्माण का काम किया जाना चाहिए मान्दा निर्माड के लाव के विशे में हम अपने क्रिशक बंधों को कई बार बता चुके हैं मान्दा निर्माड में भुरबुरी मिट्टी की उभरे हुई कतारें तैयार की जाती हैं और इन उठे हुए कतारों की चोटी में पौधों का रोपण किया जाता है मांदा निर्मार में काम आने वाली भुरबुरी मिट्टी में खाद और उर्वरक को भली भाती मात्रा में मिला कर देना चाहिए जल प्रबंधन और खाद प्रबंधन के बाद पॉलिथिन की पतली शीट या जिली मांदा पर बिछा दी जाती है ये पॉलिथिन मांदाओं के उपर ही होनी चाहिए जिसमें की हमें फसल लेनी है मांदाओं के बीच की खाली जगा को खुला छोड़ना चाहिए जिस पर से होकर क्रिशक बंधू अपनी फसल का मुआइना करता है मल्चिंग विधी से उर्वरक और खात की बचद भी होती है साथ ही जल पबंधन भी आसान हो जाता है और निगरानी करने में भी सुहुलियत होती है इसी समय डिप एरिगेशन या सिचाई की टपक बधती के लिए पाइपलाइन बिछा लेनी चाहिए मल्चिंग विधी से प्रक्षेतर के उपर पॉलिथिन की चादर बिछाई जाती है और आवशक्ता नुसार उसमें छिद्र बना ली जाती है पॉलिथिन की इन छिद्रों में किसान बीजो रोपन कर सकता है पॉधों की रोपनी लगा सकता है पॉलिथिन की वज़ा से प्रक्षेतर के उन इस्थानों में जहां से फसल लेनी होती है नमी बनी रहती है क्योंकि इस इस्थान में जल का वाश्पी करण नहीं हो पाता है चतिसगड की जलवाईयो थोड़ी उष्ण है और टमाटर को भी जरा गर्म जलवाईयो की जुरुत होती है वैसे तो टमाटर की अनेकों प्रजाती हैं मगर खाने और उपजाने की योग दो ही प्रजातियां है लाइको परसिकन एस्कुलेंटम और लाइको परसिकन पिम्पने फोलियम जिसमें लाइको परसिकन पिम्पने फोलियम टमाटर की छोटे फलवाली प्रजाती होती है जिन्हें अमूमन गरिवाटिकाओं में ही उगाय जाता है वृध्धी करने की प्रकृती के आधार पर भी टमाटर को दो प्रमुक वर्गों में विभक्ति किया जा सकता है पहला है निर्धारित वृध्धी वाला और दूसरा है अनिर्धारित वृध्धी वाला जिसमें से निर्धारित वृध्धी वाले वर्ग में परवांतर या इंटरनोट पर तब तक फूल निकलते रहते हैं जब तक शिर्ष पर फूलना आ जाए इस समय पौधों का लंबाई बढ़ना रुप जाता है HS102, स्विट 72, पूसा गौरोग, पंजाब के स्री, पूसा अरली डुवार्फ वगेर इस वर्ग के अच्छे उदारण है अनिर्धारित वृध्धी वाले वर्ग के मुखे अक्ष निरंतर वृध्धी करते रहते हैं और प्रत्येक तिसरी परवांतर या इंटरनोट पर पुश्पकरम उत्पन होते रहते हैं पूसा रूबी, सेलेक्शन 120, पंत वहार, पंत टाइप एक और तीन ये खिसमें इस वर्ग के अंतरगत आती है दो तीन बार करके पलाओ है, कल्टिवेटर है, हेरो है, ऐसा करके उसको मांदा बनाए मांदा बनाने एक बाद, गोबर डाले, गोबर खाट डाले, सुपर डाले, डिएपी डाले, उसके बाद मांदा और डबल किये डबल करने एक बाद, जहां जहां आपने को ड्रिप में जिसे एक एक फिट में लगाना है टमाटल के खीती में जल प्रबंदन का भी बड़ा महत्व होता है सिचाई कप और कैसी की जानी चाहिए आईए इसकी जानकारी लेते हैं मल्चिंग विधी से खेती करने पर सिचाई के लिए जल की कम ही आउशक्ता पड़ती है मल्चिंग विधी से खेती करने के लिए सिचाई की टपक पधती को ही इस्तेमाल में लाया जाता है मल्चिंग विजी से खर्पतवारों के उग आने की संभावना भी कम हो जाती है मांदा के उपर बीची इस पॉलिफिन पर फसल के मुताबिक निर्धारित दूरी पर छोटे छोटे छेद कर दिये जाते है मांदा के उपर ये छेद वही होते हैं जहां नीचे सिचाई की टपकपधती वाले नालियों में छिद्र होता है जैसा कि टमाटर उतपादक हर किसान भाईयों को ये जानना चाहिए कि टमाटर की खेती में सिचाई का विशेश महत्व है इसमें अधिक और कम सिचाई दोनों ही हानिकारक्सित हो सकते हैं इसलिए सिचाई मौसम के आधार पर इस तरह करनी चाहिए कि प्रक्षेत्र में परियाप्त नमी बनी ही रहे समाने तरह गर्मी में प्रतिसरताह और जाडे में 15 दिनों के अंतराल में सिचाई करना चाहिए ड्रीप पानी में बहुत से अंतर है ड्रीप पानी में काया है अपनलत जितना जरुवत है आधा घंटा किसे 10 मिनट दू मिनट जीसे भी अपन हिसाब से चलाना है लेकिन पल्लो पानी है काये पानी बेस्टेज जाहि नवकर निकासी रहे नवकर रोक थामनी होए तो उकर नाम से काये ड्रीप पद्धती है हमर किसान भाई मन के लिए बहुत ही उपयोगी होते अवमा हमर परियाप्त खेती बारी होते बरियाप्त मांतरा में खातो इके साथ में चल जाते तेह अपन ड्रीप पद्धती है बहुत है अच्छा ही है अवमा अपन किसान भाई में कुछ कमई भी करता नों फैदा भी होते नुकसान नहीं हो है टमाटर की खेती में खात प्रबंदन का भी बड़ा महत्वा होता है कौन सी खात कप और कितने मातरा में दी जानी चाहिए आई ये इसकी जानकारी लेते हैं टमाटर की अधिक पैदावार लेने के लिए पोशक तत्तू की उचित मातरा का ठीक प्रकार से देना अति आवशक है किसी खेत विशेश के लिए खाद और उरोरक की सही मातरा का पता लगाने के लिए ब्रिदा जाँच अनिवारी होता है यदि मृदा की जांच नह हो सके तो उस थिती में प्रती हेक्टेर नाइट्रोजन 100 kg, फासफोरस 60 kg और पोटाश 60 kg की आवशक्ता होती है नाइट्रोजन की आधी मात्रा, फासफोरस और पोटाश की पूरी मात्रा का मिश्रण बना कर रुपाई से पहले 8 से 10 सेंटिमीटर गहरे कोड़ों या फरों में डालना चाहिए नाइट्रोजन की शेश मात्रा को दो बराबर भागों में बाट कर एक भाग रुपाई के 25 से 30 दिन के बाद और दूसरा भाग फूल निकलने के समय उप्रिवेशन या टाप ड्रेसिंग के रूप में डालना चाहिए टमाटर जल्दी जल्दी और उतली निदाई गुड़ाई चाहने वाली फसल है इसलिए प्रत्येक सिचाई के बाद जब भूमी निदाई गुड़ाई की योगे हो जाए तो उसमें हैंड हो चलाना चाहिए गहरी गुड़ाई ना करें अनिता जड़ों की कटने का भै रहता है क्योंकि टमाटर एक उतली जड़वाली फसल होती है टमाटर की फसल के रिए खर्पतवारों की रोगथाम भी जरूरी है इसके लिए भी मल्चिंग विधी कारगर पाई गई है टाल डालकर मांदाख कीच देन मांदा खिच एक बाद जिसे फूल आयके चालू हो इस फूल आयके चालू हो आथे मेंस सब लपन यहिसाप से किलोकी जा ख़ाबस यह चालू है किसान भायों टमाटर की खेती में कुछ रोग लगने की भी संभावनाई होती है ये रोग क्या है और इनसे कैसे बचे आईए इसकी जानकारी लेते हैं टमाटर के पौधों को नुकसान पहुचाने वाले कीटों में जो कीट प्रमुख है उसकी चर्चा यहां की जानी चाहिए वो कीट हैं तंबाखो की संडी, फल छेदक कीट के लारवा, इपी लैचला बीटल, कटवा कीट, जैन सीट्स इन कीटों से बचने के लिए हमारे क्रिशी विशशग्यों ने कई उपाय सुझाए हैं जिसका पालन किया जाना चाहिए टमाटर की फसल में नजर आने वाले प्रमुख रोग इस प्रकार से हैं इन रोगों के लिए टमाटर उतपादक किसानों को सचीत रहने के आउशक्ता होती है और क्रिशी विशशग्यों और वैग्यानिकों के द्वारा सिफारिश की गई दमाओं और उपायों का प्रयोग किया जाना चाहिए प्रत्तर सुल्जा के लिए M45 कवा छे इस पॉडल अपन चला के कर रोग थाम कर थाना मया होगे ओ मूला आबे आरिंग बजा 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 मया होगे ओ मोला आवे आरिंग बजा मया होगे ओ मोला आवे आरिंग बजा मया होगे गाहा मोला आया हूँ आरिंग बजा मया होगे गाहा मोला आया हूँ आरिंग बजा जरोद रचनी बोड़ा बैहार भूमता बेखा रिखा मया होगे गाहा मोलाया हूँ आरिंबजा किसान भायो आशा करते हैं कि आज के इस कारिकरम से आपको काफी महत्वपुन जानकारे मिल गई होगी तो आज के लिए बस इतना ही अगले कारिकरम में नए विश्यों के साथ फिर उपस्तित होंगे तब तक के लिए इजाज़त दिजिए नमस्कार कि अगले कारिकरम्ट में नए रए रस।